नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल। मेरे पिछले वीडियोस में कुछ कमेंट आए थे जिसमें कुछ लोगों का कहना है कि गुरु नानक देव जी ने यह कहा है कि Hindu Anna Turkoo Kana दूहाते ज्ञानी सियाणा। हिंदू अंधा है, तुर्कू काना है और इन दोनों से सिख धर्म वाला सियाणा है। अब सबसे पहली बात, ये शब्द गुरु नानक देव जी का नहीं है, यह शब्द Nam dev ji का है। और Nam dev ji गुरु नानक देव जी से एक सौ उनासी साल पहले हुए थे और उनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। उनको पंजाबी भी नहीं आती थी। जब उनका जन्म गुरु नानक से एक सौ उनासी साल पहले हुआ था तो वह कैसे कह सकते हैं कि सिख धर्म सियाणा है, जबकि उस समय गुरु नानक देव जी भी नहीं थे और ना ही सिख धर्म था। असल में उनका यह शब्द सबके लिए है, सब धर्मों के लिए है। संसार में दो और दो चार माना जाता है। जिसको यह ज्ञान है वह सियाणा है, पर जो दो और दो पांच कहता है वह सियाणा नहीं है, मूर्ख है। इसी तरह परमार्थ में जो सत्य को जानते हैं और मानते हैं वह सियाणा है। जो नहीं जानता, नहीं मानता, झूठ को मानता है, वह सियाणा नहीं है, मूर्ख है। इसके लिए बहुत से उदाहरण दिए जा सकते हैं, पर मैं एक बहुत आसान सा उदाहरण दे रहा हूं कि पत्थर पानी में डूबता है, सब देखते हैं, आप भी देखते हैं, मैं भी देखता हूं, और इसी को संसार सत्य भी मानता है। पर परमात्मा की करामात वहां मानी जाती है जहां पर कोई पत्थर पानी पे तैरा दे। असल में पत्थर पानी में डूबने वाला परमात्मा ने ही बनाया था। यह उसी की करामात थी, यह उसी के विधान से या हुक्म से होता है, और उसका विधान और हुक्म, उसकी करामात सत्य स्वरूप में हमारे सामने है। पर हम उसकी करामात, उसके हुक्म को मानने के बजाय असत्य की तरफ चले जाते हैं, तो वहीं हम झूठ से जुड़ जाते हैं। पत्थर पानी में तैरे या डूबे, जैसा आप देखते हो वैसा ही सत्य मानो। अगर आप देखते हो कि पत्थर पानी में तैरता है तो वह भी परमात्मा की करामात है। अगर आप देखते हो कि पत्थर पानी में डूबता है, वह भी परमात्मा की करामात है। तो अगर आप सत्य देख रहे हो तो जैसा आप देख रहे हो उसको वैसा ही मानो। अब परमात्मा की करामात तो हमारे सामने है, हमारी उत्पत्ति भी उसी की करामात है। हमारा शरीर इतने गुणों का है, देखने वाली शक्ति इसमें है, सुनने वाली शक्ति इसमें है, बोलने वाली शक्ति इसमें है, विचारने वाली शक्ति इसमें है, और सब गुण उसके दिए हुए हमारे अंदर हैं। उसकी चेतना हमारे अंदर है। यह शरीर भी उसी का दिया हुआ है, उसी का बनाया हुआ है, उसी के नियम और विधान से बना हुआ है। फिर भी हम उसकी करामात को नहीं जान पा रहे, तो हम जैसा मूर्ख कौन होगा? यह सारी सृष्टि उस परमात्मा से ही उत्पत्ति हुई है। वह सत्य है तो उसकी सृष्टि भी सत्य है। इसीलिए Nam dev ji कहते हैं, एक अनेक व्यापक पूरक, जत देखूं तत सोई, माया चित्र विचित्र विमोहित, बिरला बूझे कोई। सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोई। सूत एक मण सत सहस जैसे, ओत पोत प्रभ सोई। प्रभु अपनी सृष्टि में ओत पोत व्यापक है, फिर हम क्यों नहीं देख पा रहे इन आंखों से? क्योंकि हमें उसका ज्ञान नहीं है। जिसको प्रभु का ज्ञान होगा वह अपनी इन आंखों से ही प्रभु को देखेगा, क्योंकि हमारे अंदर देखने वाली जो ताकत है, दृष्टि है, और ये जो आंखें हैं, ये सब उसी की हैं। आगे जो दिख रहा है वह भी वही है, क्योंकि सारी उत्पत्ति उसी से है। जब वही दिख रहा है और देखने वाला भी वही है, जिसकी ऐसी दृष्टि बन जाती है वह इन आंखों से ही परमात्मा को देखता है, और जो परमात्मा को नहीं देख सकता, नहीं देख रहा, वह अज्ञानी भी है और अंधा भी है। Nam dev ji की दृष्टि में वह लोग अंधे हैं जो परमात्मा को नहीं देख रहे। एक अनेक व्यापक पूरक, Nam dev ji कहते हैं कि एक ही अनेक बनकर व्यापक है, पूरक है। जहां भी मैं देखता हूं मुझे वही नजर आता है। अब जब Nam dev ji को वही नजर आता है और मुझे नजर नहीं आता, तो उनकी दृष्टि में मैं अंधा हूं। इसमें किसी धर्म विशेष की बात नहीं है।
क्योंकि उस समय सिख धर्म नहीं था, पर जब दो ही धर्म थे तो उन्होंने दोनों धर्मों को एक समान उपदेश दिया।